कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से एक नए वीडियो में। मैं शिवम, आप देखना शुरू कर चुके हैं windows classes. कैसे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे, क्योंकि अब ज़्यादा समय नहीं बचा है आपके एग्जाम के लिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग क्वेश्चन आंसर लगाएं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ के गांवों में विद्युत की निरंतर आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की गई है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। ऑप्शन देखिए, ए एकलव्य योजना, बी गहिरा गुरु योजना, सी अटल ज्योति योजना या फिर डी कुटीर ज्योति योजना। इनमें से कौन सा ऑप्शन आपको सही लगता है? सही ऑप्शन सोचने के लिए आपको मिलेगा पाँच सेकेंड का समय। समय शुरू होता है अब। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी अटल ज्योति योजना। अगला क्वेश्चन, मिनी माता हसदेव बांगो जल विद्युत परियोजना की उत्पादन क्षमता क्या है? ऑप्शन देखिए, ए 150 मेगावाट, बी 138 मेगावाट, सी 120 मेगावाट या फिर डी 500 मेगावाट। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी 120 मेगावाट। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको ध्यान देना है, 120 मेगावाट का एक इकाई नहीं है, ठीक है, टोटल तीन इकाइयाँ हैं, एक इकाई 40 मेगावाट का है, इसे आप मल्टीप्लाई करेंगे तो 120 मेगावाट होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, आयुर्वेदिक के क्षेत्र में स्थापित छत्तीसगढ़ राज्य अलंकरण पुरस्कार किसके नाम पर है? ऑप्शन देखिए, ए चरक, बी सुसेन, सी धन्वंतरी या फिर डी इनमें से कोई नहीं। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी धन्वंतरी। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप लोग ध्यान देंगे, राज्य अलंकरण पुरस्कार से संबंधित क्वेश्चन है। अभी आने वाले जितने भी एग्जाम हैं यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो मैंने इसका सेपरेट वीडियो अपलोड किए हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, बस्तर की कौन महारानी छत्तीसगढ़ की प्रथम एवं एकमात्र महिला शासिका थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। किसी भी क्वेश्चन में प्रथम या सर्वप्रथम लगता है तो क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, ऑप्शन देखिए, ए रानी चोरिस, बी रानी सुकुमार देवी, सी कमला कुमारी देवी या फिर डी प्रफुल्ल कुमारी देवी। समय कम लगेगा तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको पता है तो साथ ही साथ हमें कमेंट कर सकते हैं। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा D Prafull Kumari Devi. Next question, Chhattisgarh राज्य में शैलचित्र के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों। ऑप्शन देखिए, A Raigarh, B Surguja, C Kabirdham या फिर डी बिलासपुर।
जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए रायगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ की कांग्रेसी शासन की अवधि में विधानसभा में प्रतिपक्ष नेता कौन थे? क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे कौन थे दिया गया है। ऑप्शन देखिए, A Mahendra Karma, B Ravindra Chaubey, C Nand Kumar Shah या फिर डी राम कुमार भगत। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंद कुमार शाह। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको ध्यान देना है, क्वेश्चन को घुमा के दिया गया है। यहाँ पे सेंटेंस में आप ध्यान देंगे, थे हम कब लगाते हैं, भूतकाल में या जो बीत गया है उसमें। ठीक है दोस्तों, तो छत्तीसगढ़ के निर्माण के समय जो कांग्रेस शासन थे उस समय प्रतिपक्ष नेता को पूछा गया है, न कि अभी वर्तमान में। ठीक है दोस्तों, तो उस समय नंद कुमार शाह थे, अभी वर्तमान में कौन है ये आप लोग को डिटेल से कमेंट करना है। अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन सा स्थल शिवनाथ नदी के तट पर स्थित है? कौन सा स्थल है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Arang, B Kharod, C Devpahari या फिर डी मदकूद्वीप। तो जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी मदकूद्वीप। आपको याद रखना है दोस्तों, मदकूद्वीप में एक प्रसिद्ध मेला होता है, कौन से धर्म का मेला होता है ये आप लोग को कमेंट करना है। अगला क्वेश्चन, राजीव लोचन मंदिर का निर्माता विलासतुंग निम्न में से किस प्राचीन राजवंश से संबंधित था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, एक क्वेश्चन यहाँ पे आप लोग का कवर हो जाता है। अगर निर्माता पूछा जाता है तो यहाँ पे नाम दिया गया है विलासतुंग। ठीक है, ऑप्शन देखिए, ए नलवंश, बी सोमवंश, सी पांडुवंश या फिर डी सरबपुरी वंश। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नलवंश। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में किसान शॉपिंग मॉल की स्थापना की गई है, कहाँ पे की गई है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Durg Mandi, B Kawardha Mandi, C Dhamtari Mandi या फिर डी राजनांदगांव मंडी। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी राजनांदगांव मंडी। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको ध्यान देना है, अगर राजनांदगांव मंडी के जगह महासमुंद मंडी आता है तो भी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि पहला राजनांदगांव मंडी में बना है और सेकंड महासमुंद मंडी में बनाई गई है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ का कौन सा नेशनल पार्क प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत है? कौन सा है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, A Bhoramdev, B Indravati, C Kanker Ghati या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है दोस्तों? जल्दी से अपना आंसर टिक करें।
जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी इंद्रावती। देखिए दोस्तों, इस प्रकार के क्वेश्चन को आप माइनस पद्धति से भी हल कर सकते हैं। अगर आप एग्जाम दिला रहे हैं उसमें माइनस मार्किंग है और जो क्वेश्चन आपको नहीं आता है उसे आप माइनस पद्धति से हल कर सकते हैं। कैसे करते हैं देखिए, पहला ऑप्शन देखिए भोरमदेव, ये नेशनल पार्क नहीं है दोस्तों, राष्ट्रीय उद्यान नहीं है, तो इसे आप हटा सकते हैं। ठीक है, बच गए आपके पास तीन ऑप्शन, इंद्रावती और कांकेर घाटी और डी इनमें से कोई नहीं। अगर आप थोड़ा सा भी पढ़े होंगे राष्ट्रीय उद्यान के बारे में तो आपको पता होगा कांकेर घाटी में नहीं आता है। ठीक है, तो यहाँ पे दो ऑप्शन चला गया, अब बच गए आपके पास दो ऑप्शन। अगर दो ऑप्शन में आप आंसर टिक करेंगे तो पॉसिबिलिटी बढ़ जाता है सही होने का। ठीक है दोस्तों, मैंने राष्ट्रीय उद्यान से संबंधित सेपरेट वीडियो अपलोड किए हैं, अगर आपने नहीं देखे तो ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर देख सकते हैं। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक भैंसें किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? कौन से अभ्यारण्य है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, ए उदंती अभ्यारण्य, बी भोरमदेव अभ्यारण्य, सी बारनवापारा अभ्यारण्य या फिर डी तोमर पिगला अभ्यारण्य। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए उदंती अभ्यारण्य। उदंती अभ्यारण्य गरियाबंद जिले में स्थित है। अगर जिले पूछा जाता है तो आपको याद रखना है। क्लियर है दोस्तों? बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। छत्तीसगढ़ में किसको तालाबों की नगरी कहा जाता है? ऑप्शन देखिए, A Sirpur, B Ratanpur, C Dongargarh या फिर डी चंपारण। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी रतनपुर। देखिए दोस्तों, इसी प्रकार का सिमिलर क्वेश्चन एक और बनता है, मंदिरों का नगरी किसे कहा जाता है? तो आपको याद रखना है आरंग। रतनपुर एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है दोस्तों, रतनपुर से संबंधित ज्यादा से ज्यादा जानकारी पढ़ें। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में छत्तीसगढ़ में कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? इस प्रकार के क्वेश्चन व्यापम में बहुत सारे पूछे जाते हैं। यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए खैरागढ़ स्वर्ण शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश के कितने प्रतिशत टीन अयस्क का उत्पादन छत्तीसगढ़ राज्य से होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन को एग्जामिनर के द्वारा बहुत सारे तरीके से पूछा जाता है। ऑप्शन देखिए, ए साठ प्रतिशत, बी नब्बे प्रतिशत, सी अठहत्तर प्रतिशत या फिर डी सौ प्रतिशत। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी सौ प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित दुर्ग शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऑप्शन देखिए, ए महानदी, बी हसदो नदी, सी खारून नदी या फिर डी शिवनाथ नदी। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा?
जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी शिवनाथ नदी। आप लोग को डिटेल से कमेंट करना है दोस्तों, रायपुर शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है, इसका आंसर आपको इसी ऑप्शन में देखने को मिल जाएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। महामाया मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शन देखिए, ए राजा हर्षगुप्त, बी रत्नदेव प्रथम, सी बिंबाजी भोसले या फिर डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं दोस्तों, एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, इसका आंसर आप लोग को डिटेल से कमेंट बॉक्स में देना है। अगर वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है या डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपका कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक खुश रहे, दूसरों को भी खुश रखें। जय हिंद।